फिलिपिन्स के मनीला की रहने वाली 27 साल की टैक्सी ड्राइवर जोयेस टैडियो जोयेस टैडियो की फोटो सोशल साइट्स पर वायरल हो रही है। इन्हें दुनिया की सबसे हॉटेस्ट टैक्सी ड्राइवर कहा जा रहा है। अपने ग्लैमरस अंदाज से चर्चा में आई मनीला के साथ सफर करने के दौरान पैसेंजर जाम में एंजॉय करते हैं। मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव रह चुकी हैं मनीला। जोयेस बताती हैं कि टैक्सी ड्राइवर बनने से पहले वो दवा कंपनी में मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर काम करती थीं। लेकिन परेशान होकर उन्होंने वह नौकरी छोड़ दी और करीब 8 महीने पहले टैक्सी ड्राइवर बन गईं। उनका कहना है कि अपने इस नए जॉब से वो काफी खुश हैं और लोगों से काफी अच्छे कमेंट भी मिल रहे हैं। जोयेस की कार में बैठने वाले कई यात्रियों का कहना है कि वे उनकी सुंदरता की वजह से ट्रैफिक जाम में फंसने के बाद बुरा नहीं मानते हैं। वहीं जोयेस का भी कहना है कि यात्री ट्रैफिक जाम में फंसना एंजॉय करते हैं। उन्होंने बताया कि कई यात्री पुरुष प्रधान वाले इस उद्योग में किसी महिला के नौकरी करने से काफी खुश हैं। जोयेस ने कैब की सवारी के दौरान कई यात्रियों के साथ खींची हुई तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर कर दी, जो इन दिनों वायरल हो रही है। जोयेस ने बताया कि वो दिन भर में तकरीबन 12 घंटे तक कैब चलाती हैं और ज्यादातर पुरुष ही सवारी करते हैं। उनका यह भी कहना था कि जब लोग मुझे देखते हैं तो हैरान हो जाते हैं, लेकिन मेरे ऊपर उनका ध्यान देना मुझे काफी खुशी देती है। इतना ही नहीं, कई पुरुष यात्री उनसे नंबर मांगते हैं और दोस्ती करते हैं, लेकिन वो केवल हंसकर बात टाल देती हैं। जोयेस ने बताया कि कभी भी उन्होंने नौकरी के दौरान किसी युवक को डेट करने के बारे में नहीं सोचा, क्योंकि कैब ड्राइवरों के लिए यहाँ सख्त नियम है।